नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अजय कुमार यादव। एक बार फिर से हाजिर हूं इतिहास के पन्नों की रहस्यमयी कथाओं को लेकर। प्राचीन हिंदू धर्म ग्रंथों में, पौराणिक साहित्य में सात चिरंजीवों का उल्लेख मिलता है। चिरंजीव वो व्यक्ति हैं जिनको अमरता का वरदान प्राप्त है, जो कभी मृत्यु को प्राप्त नहीं हुए। आज हम उन्हीं चिरंजीवों के बारे में बताएंगे कि वो चिरंजीव होने का वरदान उन्हें कैसे मिला और वर्तमान में वो कहाँ पर निवास करते हैं। सर्वप्रथम राजा बलि आते हैं। राजा बलि भक्त प्रहलाद के वंशज थे। एक बार वो एक विशाल यज्ञ का आयोजन कर रहे थे। उस यज्ञ के आयोजन के पश्चात उनके अंदर बहुत सी शक्तियां आ जाती, वो शक्ति संपन्न हो जाते। भगवान विष्णु ने उन्हें ऐसा करने से रोकने के लिए वामन का रूप धारण किया और राजा बलि से दान मांगा। भगवान विष्णु ने राजा बलि से तीन पग धरती दान के अंदर मांगी और भगवान विष्णु ने पहले कदम के अंदर संपूर्ण पृथ्वीलोक, दूसरे कदम के अंदर संपूर्ण स्वर्गलोक नाप दिया और बोला, तीसरा कदम है कहाँ रखूं? तो राजा बलि ने कहा कि आप तीसरा कदम मेरे सर पर रखिए। भगवान विष्णु उनसे अत्यंत प्रसन्न हुए तथा उन्हें पाताल लोक के सुतल लोक का राजा बना दिया, जो कि अत्यंत वैभव संपन्न है, जहाँ पर इंद्रादि देवता भी जाने के लिए तरसते हैं। इतना वैभव और धन्य धान्य से संपन्न है। वर्तमान में राजा बलि सुतल लोक में निवास करते हैं। राजा बलि का काल सतयुग माना जाता है। दूसरे नंबर पर परशुराम आते हैं। परशुराम एक महान ऋषि थे। इनके पिता का नाम जमदग्नि और माता का नाम रेणुका थी। रेणुका पांच पुत्रों की माता बनी, जिनके नाम क्रम से वसुमान, वसुसेन, वसु, विश्वासवसु तथा राम रखे गए। राम की तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने इन्हें एक परसा दिया, इसलिए परशुराम कहलाए। एक बार इन्होंने अपने पिता की आज्ञा मानकर अपनी माता रेणुका का शीश काट दिया। इनके पिता इनसे अत्यंत प्रसन्न हुए तथा इनकी माता को पुनर्जीवित किया। इन्हें अपने पिता से ही चिरंजीव होने का वरदान मिला। ये भगवान विष्णु के छठे अवतार माने जाते हैं। रामायण काल के अंदर भगवान राम ने इनकी समस्त तप शक्तियों को छीन लिया तो ये महेंद्र पर्वत पर जाकर निवास करने लगे और वहां पर तपस्या करने लगे। महाभारत काल में भी इनका महेंद्र पर्वत पर निवास करने का उल्लेख मिलते हैं। आज भी ये माना जाता है कि परशुराम जी महेंद्र पर्वत पर निवास करते हैं। इनका जन्म वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया को हुआ था, जो आज भी परशुराम जयंती के रूप में मनाया जाता है। ऋषि वेदव्यास महर्षि पाराशर एवं सत्यवती के पुत्र थे। ये यमुना के एक द्वीप में पैदा हुए थे तथा सांवले रंग के थे, इसलिए इनका पहले का नाम कृष्ण द्वैपायन था। इनकी माता ने बाद में शांतनु से विवाह किया, जिनके दो पुत्र चित्रांगद युद्ध में मारा गया, छोटा विचित्रवीर्य संतानहीन मर गया। माता के आग्रह पर इन्होंने विचित्र वीर्य की दोनों संतानहीन रानियों से नियोग से दो पुत्र पैदा किए, जो धृतराष्ट्र तथा पांडु कहलाए। वेदव्यास जी ने महाभारत की रचना की तथा व्यास स्मृति नाम से एक ग्रंथ भी बनाया। ये भी चिरंजीव माने जाते हैं, जो आज भी तपस्यारत हैं। अश्वत्थामा गुरु द्रोणाचार्य के पुत्र थे। महाभारत की युद्ध की समाप्ति के पश्चात अश्वत्थामा ने ब्रह्मास्त्र चला दिया। अश्वत्थामा ब्रह्मास्त्र को वापस लेना नहीं जानता था। अर्जुन ने भी उसकी काट में ब्रह्मास्त्र चलाया, लेकिन अर्जुन ने अपना ब्रह्मास्त्र वापस ले लिया। इन्होंने अपने ब्रह्मास्त्र का प्रभाव उत्तरा के गर्भ पर छोड़ दिया, जिससे परीक्षित उत्तरा के गर्भ से मरे हुए पैदा हुए। लेकिन भगवान श्री कृष्ण ने परीक्षित को जीवित कर दिया और अश्वत्थामा के माथे की अमरमणि को निकाल लिया और इसको इस घृणित कार्य के लिए कल्प के अंत तक भटकने का श्राप दिया। आज भी अश्वत्थामा को यदा कदा कहीं पर देखने के दावे किए जाते हैं। बाकी महाभारत में जो अंतिम उल्लेख मिलता है, इनका काम्यवन में जाने का उल्लेख मिलता है। पांचवें नंबर पर कृपाचार्य आते हैं। कृपाचार्य सरद्वान गौतम के पुत्र थे। कृपाचार्य अश्वत्थामा के मामा थे और कौरवों के कुलगुरु थे। महाभारत के युद्ध में इन्होंने कौरवों की तरफ से भाग लिया। महाभारत युद्ध की समाप्ति के पश्चात कृपाचार्य हिमालय के अंदर तपस्या करने चले गए। आज भी बहुत से साधु संतों के द्वारा कृपाचार्य को देखे जाने के दावे किए जाते हैं। छठे नंबर पर प्रभु श्री हनुमान जी आते हैं। हनुमान जी को प्रभु श्री राम से चिरंजीव होने का वरदान मिला था कि जब तक राम की कथा इस दुनिया में विद्यमान रहेगी, वहीं पर हनुमान जी विद्यमान रहेंगे। महाभारत के अंदर हनुमान जी का उल्लेख गंधमादन पर्वत पर मिलता है, जहां भीम का हनुमान जी रास्ता रोक लेते हैं और भीम हनुमान जी की पूंछ नहीं हटा सकता है। बाद में हनुमान जी भीम को अपने दिव्य और विशाल रूप का दर्शन देते हैं। अंतिम नंबर पर विभीषण आते हैं, जो रावण के भाई थे, जिन्होंने युद्ध में प्रभु श्री राम की मदद की थी। माना जाता है कि विभीषण को प्रभु श्री राम से ही चिरंजीव होने का वरदान मिला था। महाभारत के अंदर भी इनका उल्लेख युधिष्ठिर के राजसूय यज्ञ के समय मिलता है, जब नकुल इनसे मिलते हैं और इनको उपहार देते हैं तथा विभीषण नकुल को उपहार देते हैं। प्रिय मित्रों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने भाई को इसी तरीके से सपोर्ट करते रहें। जय हिंद, जय भारत।